हेलो एवरीवन, तो आज हम पढ़ेंगे गरुड़ ज्ञानचंद के बारे में, जो कि उनतीसवां शासक है। प्रीवियस वीडियो में हमने त्रिलोकचंद के बारे में पढ़ा था, जो कि पच्चीसवां शासक था। तो गरुड़ ज्ञानचंद के बारे में देख लेंगे। इसका टाइम पीरियड था तेरह सौ पैंसठ से चौदह सौ बीस। ज्ञानचंद पहला चंद शासक था जो दिल्ली दरबार गया, और इस समय दिल्ली का जो शासक था वो फिरोज शाह तुगलक था। ज्ञानचंद को गरुड़ की उपाधि देने वाला भी फिरोज शाह तुगलक ही है। फिरोज शाह तुगलक ने ज्ञानचंद को गरुड़ की उपाधि दी, क्योंकि गरुड़ ज्ञानचंद ने एक उड़ते हुए गरुड़ पे निशाना लगाया था, तो उससे फिरोज शाह तुगलक बहुत प्रभावित हुए, तो उन्होंने उसको गरुड़ की उपाधि दे दी। तो तब से इसको गरुड़ ज्ञानचंद के नाम से जाना गया। और इसका जो राज चिन्ह था वो गरुड़ था। ये विष्णु का उपासक था। शेर खड़कोट ताम्रपत्र में ज्ञानचंद को राजाधिराज और महाराज भी कहा गया है। ठीक है, इसको राजाधिराज महाराज की उपाधि भी मिल रखी है। ये सेरा खड़कोट के ताम्रपत्र से पता चलता है। और गोबास ताम्रपत्र का संबंध ज्ञानचंद से था। गोबास ताम्रपत्र ताम्रपत्र मिला तो जिसमें ज्ञानचंद के बारे में लिखा हुआ था। गरुड़ ज्ञानचंद का सेनापति नीलू कठैत था। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में और आ भी रखा है कि गरुड़ ज्ञानचंद का सेनापति कौन था या फिर नीलू कठैत किसका सेनापति था, है ना। क्वेश्चन कुछ भी आ सकता है, तो हमें अपनी तरफ से प्रिपेयर होना है। इसको ज्ञानचंद ने कुमैया खिल्लत की उपाधि दी और नीलू कठैत को गरुड़ ज्ञानचंद अंततः मरवा देता है। ठीक है, तो गरुड़ ज्ञानचंद इसको कुमैया खिल्लत की उपाधि देता है, किसको? नीलू कठैत को, जो कि इसका सेनापति है। और लास्ट में गरुड़ ज्ञानचंद नीलू कठैत को मरवा देता है। ठीक है, मरवाने के पीछे ये कारण है कि पहले के जो राजमहल थे वहाँ बहुत षड्यंत्र चलते थे, तो किसी ने नीलू कठैत के खिलाफ भी षड्यंत्र किया, फिर नीलू कठैत को ज्ञानचंद ने मरवा दिया। ठीक है, ये हो गया गरुड़ ज्ञानचंद। नेक्स्ट है हमारा हरिचंद, हरिहरचंद, जो कि तीसवां शासक है। तो इस इसने कुछ नहीं किया है, तो इसके बारे में हम ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, तो अगला है उद्धानचंद, जो इकतीसवां शासक है। उद्धानचंद का टाइम पीरियड था चौदह सौ बीस से चौदह सौ इक्कीस। ये गरुड़ ज्ञानचंद का पोता था उद्धानचंद। उद्धानचंद को नीलू कठैत के साथ किए गए धोखे की ग्लानि थी। ठीक है, उद्धानचंद को पता था कि नीलू कठैत धोखे से मारा गया है, उसके पीछे षड्यंत्र का हाथ था, तो उसको उसका गिल्ट था कि उसको धोखे से मारा गया, तो नीलू कठैत को मारने का उसको बहुत ग्लानि थी, जिस कारण इसने कई जगहों पे मंदिर, नालों और ब्राह्मणों से पूजा अनुष्ठान करवाए। तो बहुत से जगहों पे फिर इसने उस चीज़ का प्रायश्चित करने के लिए मंदिरों की, मंदिरों के निर्माण करवाए और बहुत से अनुष्ठान करवाता था, है ना। कौन था ये हरिचंद? गरुड़ ज्ञानचंद का पोता था, ठीक है। उद्यान ने चंपावत में बालेश्वर मंदिर का निर्माण कराया। उद्यान चंद ने चंपावत में क्या किया? बालेश्वर मंदिर बनवाया और एक साल के लिए मालगुजारी कर माफ़ किया। मालगुजारी कर जो भूमि कर है, मतलब जो भूमि की उपज से एक हिस्सा जो है राजा को देना पड़ता था किसानों को, तो उसको मालगुजारी कर कहा गया है। तो उद्यान चंद ने एक साल के लिए ये कर माफ़ किया था। अगला है आत्मचंद, जो कि बत्तीसवां शासक रहा। इसके टाइम पीरियड पे भी कुछ काम नहीं हुआ। नेक्स्ट है हरिचंद। हरिचंद ने भी कुछ नहीं किया, तो इनके बारे में नहीं पढ़ेंगे। अगला है फिर चौंतीसवां शासक विक्रमचंद, टाइम पीरियड 1423 से 1437। कुंज शर्मा तिवारी का नाम का ताम्रपत्र पूरा कराया। इसने कुंज शर्मा तिवारी एक ब्राह्मण था जो कि गुजरात का था, उसका ताम्रपत्र इसने पूरा कराया। इस समय बालेश्वर मंदिर से एक ताम्रपत्र प्राप्त हुआ जिसमें लिखा था कि जो कार्य उद्यान चंद ने आरंभ किए थे उनको विक्रमचंद ने पूरा कराया, ठीक है। इससे पहले उद्यान चंद ने जो भी काम किए थे तो उन सारे कामों को जो अधूरे रह गए थे तो विक्रमचंद ने उनको पूरा कराया है। ये किससे पता चला? कुंज शर्मा तिवारी का जो पत्र मिला है उससे पता चला। और ये क्वेश्चन एग्जाम में आ रखा है कि कुंज सर <clears throat> कुंज शर्मा तिवारी कौन था? वो एक गुजराती ब्राह्मण था, ठीक है। सेकंड है, नेक्स्ट है भारती चंद, पैंतीसवां शासक है चंद राजवंश का भारती चंद। इसका टाइम पीरियड चौदह सौ सैंतीस से चौदह सौ पचास। तो इसने जो है इसको पवाड़े, कुमाऊं के इतिहास में भारती चंद के पवाड़े जो है बहुत प्रसिद्ध थे, ठीक है। इस भारती चंद पे पवाड़े बनाए हुए थे लोगों ने, तो उनकी बहुत चर्चा थी उस टाइम। और भारती चंद एक पराक्रमी तथा शक्तिशाली राजा माना जाता था और डोटी के राजा पर आक्रमण किया इसने, ठीक है। डोटी का जो डोटी नेपाल का जो राजा है उसी को डोटी का राजा कहा गया है। तो नेपाल के राजा पे भारती चंद ने आक्रमण किया था, क्योंकि भारती चंद उससे छुटकारा पाना था, छुटकारा पाना चाहता था, मतलब किसी के अधीन काम नहीं करना चाहता था, तो उसने उस पर आक्रमण किया। भारती चंद ने डोटी पर बारह वर्ष तक डेरा डाला। तो डोटी के जो बाहर है, इसने बारह वर्षों तक पूरे अपनी सेना के साथ घेराबंदी करके रहा और डोटी आक्रमण के दौरान सेना का जो पहला पड़ाव था वो कटकुनोला और शोर घाटी में था। कटकुनोला शोर घाटी, जहाँ इन, इनका पहला पड़ाव था जब ये युद्ध करने जा रहे थे। दूसरा पड़ाव काली नदी के किनारे बालीचौड़। काली नदी जो कि नेपाल और उत्तराखंड का जो बॉर्डर भी मानी जाती है, तो उसको जो काली नदी जो है दो सीमाएँ बांटती है, एक साइड नेपाल और एक साइड उत्तराखंड का, ठीक है। तो काली नदी के बालीचौड़ में इनका दूसरा डेरा था। और भारती चंद की सेना, सेना को क्या कहते थे तब? कटक कहते थे, ठीक है। कटक मतलब सेना। तो कहीं पे अगर कटक लिखा भी आए एग्जाम में तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, याद रखना है कि कटक मतलब सेना होता है। भारती चंद की सेना समाज के सभी जाति के जो लोग हैं वो उसमें शामिल थे भारती चंद की सेना में। उसने मतलब ऊंच नीच का कोई फ़र्क नहीं किया, सारे लोगों को अपनी सेना में शामिल किया। और डोटी अभियान के तहत कुमाऊं में नायक जाति की उत्पत्ति हुई। This is more important. नायक जाति की उत्पत्ति किस समय हुई या फिर उस समय का शासक कौन था और नायक जाति क्या है, ये सब क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में और आ भी रखे हैं पहले के, तो इसको याद रखेंगे। नायक जाति की उत्पत्ति कब हुई? भारती चंद के समय हुई। चंद वंश का पहला स्वतंत्र शासक भारती चंद ही कहा गया, ठीक है। इसने स्वतंत्र रूप से शासक किया। और भारती चंद के समय डोटी यानी नेपाल का शासक जयमल था। तो भारती चंद ने जयमल को हराया और अपना जो शासन है वो स्वतंत्र रूप से किया। नायक जाति के बारे में भी जान लेंगे, नायक जाति थी क्या और इसको नायक जाति क्यों कहा गया। उन सिपाही छावनियों के आसपास गांवों के गांवों में उत्पन्न किया जिसमें सिपाहियों ने उन स्त्रियों से नियम के विरुद्ध नियोग किया, ठीक है। तो इसमें जो है नायक जाति कौन थी, जो जब उन्होंने डेरा डाला था बारह वर्ष तक, तो जो उनके साथ सिपाही थे सिपाही थे तो जहाँ उन्होंने डेरा डाला था उसके आसपास कुछ गाँव थे, तो उन स्त्रियों के साथ इन्होंने, इन सिपाहियों ने नियम के विरुद्ध नियोग किया, ठीक है। तो अधिकारियों और अफसरों ने उन स्त्रियों को अपने साथ में रखा और वह स्त्रियाँ कटकाली कहलाई। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ रखा है कि कटकाली किसे कहा गया, ठीक है। तो कटकाली किसको कहा गया? जो स्त्रियों को वो अफसर और अधिकारी अपने साथ रखते थे, जो उन्हीं के आसपास के गाँव के थे जहाँ उन्होंने डेरा डाला था।
अधिकारियों और अफसरों द्वारा उन स्त्रियों को ज़बरदस्ती अपने साथ रखा गया तो वह स्त्रियाँ कटकाली कहलाई। ये भी एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता है। और इन स्त्रियों से उत्पन्न जो संतान हुई, बाद में नायक जाति कहलाई गई। ठीक है, जो इन स्त्रियों से जो उत्पन्न जो संतानें हुई हैं, उन्हीं को नायक जाति कहलाया गया। और नायक जाति अपनी कन्याओं से वेश्या का घृणित पैसा कराने लगे, जिस कारण राजपूतों का सम्मान हिंदुओं की आंखों में इतना गिर गया कि समाज में उन्हें खसों से ज़्यादा नीचा माने जाने लगा। ठीक है, तो ये थी नायक जाति और जिसके बारे में अभी आपने पढ़ा। हमारे हो गए हैं टोटल थर्टी फाइव शासक हमने देख लिए हैं चंद राजवंश के। ठीक है, तो आगे जो है इससे आगे के राजाओं के बारे में पढ़ेंगे। तो जैसा कि आपको पता है, मैं सिर्फ आपको वही राजा पढ़ा रही हूँ जिस जिन्होंने कुछ काम किया है, जिनके टाइम पीरियड पे कुछ घटनाएं हुई हैं, तो हमें वही राजा ध्यान में रखने हैं। और if you like my video so don't forget like share and subscribe. ऐसा ही यूज़फुल वीडियो आपके लिए लाऊंगी।